हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं INFORMATIONAL CLASSES. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं TEACHING APTITUDE के महत्वपूर्ण सवाल को डिस्कस करने वाले हैं और ये PRACTICE SET 38 है। अभी तक कोई सवाल नहीं देखे यानी कोई PRACTICE SET नहीं देखे तो जरूर देख लीजिएगा। इसमें हम लोग 25 सवाल को डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए बिना देर के आगे बढ़ते हैं और आप बतलाइए कमेंट बॉक्स में कि आपका कितना सही हुआ है। तो यहाँ पे एक नंबर सवाल दिया गया कि अधिगम को प्रभावित करने वाले तत्व कौन से हैं। ये दिया गया है कि मनोवैज्ञानिक तत्व, बी शारीरिक तत्व, सी वातावरण। तो देखिए ए और बी और सी तीनों प्रभावित करते हैं अधिगम को, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका, डी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे दो नंबर सवाल देखेंगे, दिया गया है कि जो आंतरिक शक्तियाँ व्यक्ति के व्यवहार को उत्तेजित करती है उस उन्हें कैसा अभिप्रेरणा कहा जाएगा। यानी वैसी जो आंतरिक शक्तियों के यानी व्यक्ति के व्यवहार में उत्तेजित करता है, तो आंतरिक अभिप्रेरणा, बाह्य अभिप्रेरणा या आंतरिक और बाह्य दोनों या इनमें से कोई नहीं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आंतरिक अभिप्रेरणा। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे तीन नंबर सवाल देख सकते हैं, दिया गया है कि विद्यालय में सीखने में निम्नलिखित में से कौन सा प्रमुख अभिप्रेरक है। तो यहाँ पे सामाजिक संबंधित अभिप्रेरक ये सही है, उपलब्धि प्रेरक एकदम सही है, आत्म प्रगति अभिप्रेरक ये भी सही है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, यानी ए बी सी सभी सही है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे और चार नंबर सवाल यहाँ पे देखेंगे, दिया गया कि मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति की विशेषता है, यानी जो मानसिक रूप से स्वस्थ हैं तो उनकी विशेषता क्या हो सकती है, सहनशीलता तो एकदम होता है उनमें, सामंजस्य करने की भावना होती है, क्षमता होती है, निर्णय लेने की भी क्षमता होती है और उपरोक्त सभी हो जाएगा, तो यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे पाँच नंबर सवाल दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा बुद्धिमान बच्चे का लक्षण नहीं है। तो जो अमूर्त रूप से सोचता रहता है वह, या वह जो नए परिवेश में स्वयं को समायोजित कर लेता है, या वह जो लंबे निबंधों को बहुत ही जल्दी रटने की क्षमता रखता है, या वह जो प्रवाहपूर्ण और उचित तरीके से संप्रेषण करने की भावना रखता है, तो क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला सवाल। और यहाँ पे, यहाँ पे देख सकते हैं सिक्स नंबर सवाल दिया गया है कि प्रोजेक्ट विधि का अवगुण है, यानी ये अवगुण यानी क्या है, जो गुण नहीं है, तो क्या है, रुचिकर, तो प्रोजेक्ट विधि रुचिकर होता है, दीर्घकालीन या रचनात्मक या समय और सिद्धांत पालक, तो देखिए सिद्धांत पालक भी होता है, रचनात्मक भी होता है, तो दीर्घकालिक यानी बहुत लंबे समय तक होने वाला कार्य, तो ये नहीं होना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे हम लोग देखेंगे सात नंबर सवाल, और यहाँ पे दी-, दिया गया है सात नंबर सवाल, देख सकते हैं कि प्रतिभाशाली छात्र की पहचान के लिए निम्न में से विधि कौन से सही है, कौन सा ऐसा विधि सही है जो प्रतिभा यानी शाली जो छात्र है उनको पहचान किया जा सकता है इन विधि का उपयोग करके। बुद्धि परीक्षा, व्यक्तित्व परीक्षा, वस्तुनिष्ठ परीक्षा और उपरोक्त सभी। तो देखिए ये जो बुद्धि परीक्षा से भी किया जा सकता है, व्यक्तित्व परीक्षा से और वस्तुनिष्ठ परीक्षा से भी किया जा सकता है प्रभावशाली छात्रों की पहचान। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर आठ नंबर सवाल यहाँ पे दिया गया है कि प्रशिक्षण से शिक्षक को क्या लाभ होगा, यानी जो प्रशिक्षण दिया जाता है, प्रशिक्षित किया जाता है शिक्षकों को, तो उनसे उन, यानी उससे क्या लाभ होगा। शिक्षक को प्रभावशाली बनने के कौशल की जानकारी मिलेगी, विद्यालय एवं प्रबंधन की जानकारी मिलेगी, शिक्षा शास्त्रियों के शिक्षा सिद्धांत एवं प्रयोग की जानकारी और उपरोक्त सभी। तो ये देखिए ए और बी और सी सभी सही है, क्योंकि उनको प्रभावशाली कौशल की जानकारी भी मिलती है, प्रबंधन की क्षमता की जानकारी भी मिलती है और जो भी सिद्धांत होते हैं वो भी जानकारी मिलती है। तो यही है प्रशिक्षण का लाभ। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा हमारा, डी राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए आगे बढ़ेंगे और देखेंगे अगला सवाल। और यहाँ पे एक नंबर यानी नौ नंबर सवाल देख सकते हैं, दिया गया है कि छात्रों की निंदा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि यानी किसी भी छात्र की निंदा नहीं करनी चाहिए। निंदा क्यों नहीं करनी चाहिए ये बात बतलाना है। इससे छात्र निरुत्साहित हो जाते हैं, इससे हुए शिक्षक से वो क्या करते हैं, घृणा करते हैं, या इससे वे छात्र अनुशासन नहीं, अनुशासित नहीं रहते हैं, या इससे में पढ़ाई में अरुचि हो जाती है। तो देखिए आप बार बार किसी को अपमानित करेंगे, किसी की निंदा करेंगे तो क्या हो जाएगा, वो आपके मतलब बातों में रुचि नहीं लेगा। जब आपके बातों में रुचि नहीं लेगा तो आपके पढ़ाने में जो भी पढ़ा रहा है वो उसको समझेगा, तो यानी उसकी रुचि नहीं रहेगी आपके बातों में, तो आपके पढ़ाई में भी रुचि नहीं रहेगी। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यानी इसमें इससे क्या होगा कि पढ़ाई में अरुचि उत्पन्न हो जाएगी, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे और देखेंगे, यानी दस नंबर सवाल यहाँ पे देख सकते हैं। दस नंबर सवाल ये कि अध्यापक को मनोविज्ञान का ज्ञान होना चाहिए। मनोविज्ञान में किसका अध्ययन करते हैं, यानी मनोविज्ञान में हम लोग किसका अध्ययन करते हैं, हाल हर एक यानी अध्यापक को इसका ज्ञान भी होना चाहिए। तो हृदय का ज्ञान या व्यवहार का हम लोग अध्ययन करते हैं, या शरीर का या मस्तिष्क का। तो देखिए मनोविज्ञान में हम लोग व्यवहार का ही अध्ययन करते हैं, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका, बी राइट आंसर हो जाएगा। फिर ग्यारह नंबर सवाल यहाँ पे देख सकते हैं, दिया गया कि विद्यालय कार्यों के अतिरिक्त आप क्या करना चाहेंगे, यानी आप एक टीचर हैं, आप शिक्षक हैं, तो विद्यालय में तो आपको पढ़ाना काम है ये, उसके बाद आप क्या करना चाहेंगे उसके अतिरिक्त में, छात्रों के लिए कल्याण कार्य, छात्रों को व्यक्तिगत ट्यूशन या राजनीति में सक्रिय कार्य और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो देखिए ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए राइट आंसर हो जाएगा, नहीं छात्रों के लिए कोई कल्याण कार्य भी आप करना चाहेंगे तो कर सकते हैं, और नहीं कि ट्यूशन और राजनीतिक में सक्रिय गलत है ऑप्शन, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे बारह नंबर सवाल दिया कि विद्यार्थियों की रुचि को बनाए रखने के लिए अध्यापक को क्या करना चाहिए, यानी उनको यानी जो रुचि है उन वो बनाए रखना रखना है अपने क्लासरूम में, तो आप क्या करेंगे या कौन सी उपाय या विधि अपनाएंगे? श्यामपट्ट का उपयोग करेंगे यानी ब्लैक बोर्ड का, या प्रश्न पूछना, या चर्चा परिचर्चा, या कहानी सुनना। तो देखिए इस ऑप्शन के अनुसार यानी जो चार ऑप्शन दिए गए इसमें आपको बतला दें option number B right answer होगा, क्योंकि उनकी रुचि बनाए रखना है तो आपको बार बार सवाल पूछना है, जो भी पढ़ा रहे हैं समझा रहे हैं सवाल पूछते रहेंगे तो वो भी आपसे कनेक्ट रहेंगे, तो यानी रुचि बना रहेगा। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला सवाल, यानी तेरह नंबर सवाल हम लोग देखेंगे। यहाँ पे दिया गया है कि प्रायः विद्यालय प्रशासकों को निम्नलिखित आलोचना का शिकार होना पड़ता है, यानी जो विद्यालय के प्रशासक होते हैं उनको आलोचना का शिकार होना पड़ता है। क्यों ऐसा होता है? वे प्रशंसा के भूखे होते हैं इसलिए वे, या वे शिक्षक की महिमा भूल जाते हैं, या वह निरीक्षण नहीं कुनिरीक्षण कहते हैं, या वे नेतृत्व प्रदान करने में असमर्थ होते हैं। तो देखिए वो क्या होते हैं कि वे शिक्षक की जो महिमा होती है, महत्व होती है, उनकी गरिमा होती है, वो क्या होते हैं, भूल जाते हैं, तो इस कारण आलोचना का शिकार होना पड़ता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। चलिए यहाँ पे चौदह नंबर सवाल दिया है कि शिक्षण प्रशिक्षण का क्या प्रमुख कार्य क्या है? छात्रों की कल्याण को प्रोन्नति, शिक्षण कार्य दिवसों का संगठन, या पाठ्यक्रम का उचित क्रियान्वयन, या विद्यालय व्यवस्थाओं का उत्तम उपयोग। तो क्या हो जाएगा इसका जो मेन उद्देश्य है वो छात्रों के कल्याण ही करना, उनकी उन्नति या प्रगति जो भी है करना ही है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे पंद्रह नंबर सवाल दिया गया है कि नैतिक शिक्षा के लिए सबसे प्रभावशाली कौन सा तरीका होगा, या नैतिक शिक्षा की बात तो नैतिक शिक्षा देंगे तो आप कौन सा तरीका अपनाएंगे, ये बात पूछ रहा है। तो नैतिक आचरण पर शिक्षक का भाषण, आप शिक्षक हैं तो भाषण देंगे, या महान व्यक्तियों के जीवन पर पाठ, या अच्छे नैतिक व्यवहार को पुरस्कृत करेंगे, या नैतिकता से संबंधित विषयों पर विचार विनिमय करेंगे। तो देखिए आपको नैतिकता का शिक्षा देना है और प्रभावशाली तरीका जो होगा आपको बतला दे, अच्छे नैतिक व्यवहार वालों को जो अपना रहा है उसको आप पुरस्कृत करेंगे तो ये सबसे अच्छा तरीका होगा, इससे उसकी बढ़ावा मिलेगी और विकसित होगा, उसका डेवलपमेंट होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सोलह नंबर सवाल दिया कि छात्र नैतिक शिक्षा को तभी ग्रहण करते हैं जब अच्छी पुस्तकें पढ़ने को मिले, चरित्रवान शिक्षक उदाहरण बने, शिक्षक उदाहरण बने, अभिभावक भी स्वयं उदाहरण प्रस्तुत करें, या छात्र बड़ों का आदर करना सीखे। तो देखिए आप खुद पहले आप डिसिप्लिन में रहेंगे तभी आप डिसिप्लिन सिखा सकते हैं। तो वैसे ही आप उनके अंदर आप नैतिक शिक्षा ग्रहण करना चाहते हैं तो आप एक चरित्रवान शिक्षक बनकर उदाहरण पेश करेंगे तो आपको ही वो फॉलो करते हैं, यानी शिक्षक को तो ही फॉलो करते हैं क्या स्टूडेंट। तो यही इसका राइट आंसर है, यानी सोलह का बी राइट आंसर हो जाएगा।
तो यहाँ पे सत्रह नंबर सवाल देख सकते हैं, दिया गया है कि छात्रों में अच्छे संस्कार डालने आवश्यक होते हैं, इस संदर्भ में निम्न से कौन सा कथन सही है? यानी अच्छे संस्कार डालना बहुत आवश्यक है, लेकिन आपका इसमें जो कथन दिया गया वो कौन सा सही है? यह काम अकेला अध्यापक ही करता है, संस्कार परिवेश के अनुकूल होते हैं, यह काम अच्छी पढ़ाई के द्वारा होता है, संस्कार पर कृति का अनुकूल लगा रहता है। तो आपको बता दें ये संस्कार जो आता है वो परिवेश के अनुकूल होता है और ये परिवेश से ही आता है, वातावरण से ही आता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे अठारह नंबर सवाल देखा देख सकते हैं, दिया गया है कि शिक्षक अभिभावक संघ को मुख्यतः आवश्यकता होती है, यानी जो शिक्षक और अभिभावक संघ होता है उसकी आवश्यकता किसकी किसके लिए होती है आवश्यकता? सहगामी क्रियाओं के संगठन के लिए, या विद्यालय में प्रभावशाली प्रशासन के लिए, या शिक्षक की समस्याओं पर विवेचन के लिए, या शिक्षण सीखने की प्रक्रिया में सुधार के लिए। तो ऑप्शन नंबर आपको बता दें सहगामी क्रियाओं के संगठन के लिए यह जरूरी है शिक्षक अभिभावक संघ, तो यही इसकी आवश्यकता होती है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे हम लोग देखेंगे उन्नीस नंबर सवाल और देख सकते हैं दिया गया है कि कोई विद्यार्थी अपनी व्यक्तिगत समस्याओं के बारे में चर्चा करने के लिए आपके पास आता है तो एक शिक्षक के रूप में आप क्या करेंगे? उस विद्यार्थी को बताएंगे कि आपका संबंध केवल शैक्षिक समस्याओं से है, उसकी समस्या समझाने के कोशिश कर उसे सहायता करेंगे, यानी उसकी समस्या को समझकर आप कुछ प्रयास करेंगे उस समस्या को हल करने के लिए, या उस विद्यार्थी को जाने को कहेंगे कि जाओ यहाँ आपका काम नहीं है, या उस विद्यार्थी को अभिभावक के पास भेज देंगे। तो देखिए आपसे जो हो सकता है वो करने की कोशिश करेंगे, यानी उस समस्या को समझेंगे और उसको समाधान करने की भी कोशिश करेंगे। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे बीस नंबर सवाल दिया गया है, देख सकते हैं दिया गया है कि जब कोई विद्यार्थी सामाजिक समारोह में भाग लेने से कतराते हैं तो आप क्या करेंगे? यानी कोई विद्यार्थी या बहुत सारे विद्यार्थी हैं या कोई भी है वो कतराता है, सामाजिक समारोह में नहीं जाना चाहते, तो आप क्या करेंगे? उसके सभी क्रियाकलापों पर विशेष ध्यान देंगे, इसकी जानकारी उसके अभिभावक को देंगे, या शिक्षक स्वयं सामाजिक समारोह में भाग ले तथा छात्रों को भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करें, या उसके अभिभावक को समझाएंगे कि वह बच्चों का सामाजिक समारोह में भाग लेने के लिए प्रेरित करें, इससे बच्चों में सामाजिक गुणों का विकास होता है। तो आप एक शिक्षक हैं, ये आपकी जिम्मेवारी है, तो आप क्या करेंगे? शिक्षक स्वयं सामाजिक समारोह में भाग लेंगे और छात्रों को भी प्रेरित करेंगे, क्योंकि छात्र के रोल मॉडल जो होते हैं वो शिक्षक ही होते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि आपको ही फॉलो लोग करने वाले हैं। तो चलिए ये यहाँ पे देखते हैं इक्कीस नंबर सवाल दिया गया है कि वर्तमान में किस प्रकार की शिक्षा छात्रों और तथा समाज के लिए लाभप्रद है। वर्तमान के हिसाब से देखा जाए तो कौन सी शिक्षा बहुत ही लाभप्रद है छात्रों के लिए भी और समाज के लिए भी। तो विशेषज्ञता प्रदान करने वाली शिक्षा या रोजगार परक व्यावसायिक शिक्षा या प्रौद्योगिक ज्ञान देने वाली शिक्षा या नैतिक मूल्यों को उजागर करने वाली धार्मिक शिक्षा। देखिए यहाँ पे धार्मिक शिक्षा लग गया, इसलिए यह सही नहीं होगा। तो इस प्रकार से हमारा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर, यानी रोजगार परक और व्यावसायिक शिक्षा की होना जरूरी है आज के डेट में, वर्तमान समय, तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं बाईस नंबर सवाल यहाँ पे दिया गया कि शिक्षा में प्रयोजनवाद की विचारधारा का प्रवर्तक कौन था? तो किलपैट्रिक या जॉन ड्यूई या विलियम जेम्स या पेस्टालॉजी। तो ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर यानी विलियम जेम्स थे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला सवाल। या यहाँ पे तेईस नंबर सवाल देख सकते हैं, दिया गया है कि वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के संबंध में कौन सी बात सही है? तो इन प्रश्नों का निर-, निर्माण अति सरल है, इनके द्वारा छात्रों की अभिव्यंजना शक्ति का पता लगाया जाता है, इनके द्वारा छात्रों के मौलिक चिंतन का पता लगाया जा सकता है। ऐसे प्रश्नों के माध्यम पाठ्यक्रम के बहुत बड़े भाग को सम्मिलित किया जा सकता है। तो ऑप्शन नंबर डी ही इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं चौबीस नंबर सवाल दिया गया कि शिक्षक अक्सर छात्रों का टेस्ट लिया करते हैं, ऐसा क्यों करते हैं? उन्हें छात्रों द्वारा दी जा रही प्रगति का अनुमान होता है, या वह छात्र लगातार काम में लगे रहते हैं, या आगे की पढ़ाई की योजना बनाने में मदद मिलती है। तो आपको बता दें चौबीस का क्या हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर, यानी ए बी सभी क्या है सही है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट सवाल देखते हैं। यहाँ पे दिया गया कि लास्ट सवाल की पाठ्य योजना तभी सही बन सकेगी जब शिक्षक को क्या मालूम हो, छात्रों के पूर्व ज्ञान का पता हो, विभिन्न शिक्षण पद यानी विधियों का ज्ञान हो या शिक्षण सिद्धांतों का ज्ञान हो। तो देखिए पूर्व ज्ञान की भी जरूरी है और शिक्षण विधियों का भी ज्ञान होना चाहिए और सिद्धांतों का भी ज्ञान होना चाहिए। तो option number D right answer हो जाएगा इसका। तो ये थे पच्चीस सवाल। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।